नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है। hindi grammar के पार्ट नंबर फोर्थ की बात करेंगे बाई jaiswal sir, शिक्षा ही प्रकाश है। आपके अपने YouTube channel Jaiswal coaching centre पर आप सभी का वेलकम, अभिनंदन, स्वागत करते हैं। साथियों, आज के हम hindi grammar की बात करेंगे पार्ट नंबर फोर्थ की। इसके पहले तीन पार्ट ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। इस पार्ट में भी हम 25 महत्वपूर्ण लाजवाब क्वेश्चन करेंगे आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग, आपके एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग, आपके प्रश्न पर आए हुए महत्वपूर्ण आपके hindi grammar के हिंदी व्याकरण के प्रश्न करेंगे। और इसके पहले तीन पार्ट आपको आई बटन पे यहाँ प्ले, प्लेलिस्ट भी बना दिया गया है, आपको मिल जाएगा। प्रत्येक क्लास जो है फ्री ऑफ कॉस्ट है, क्योंकि राष्ट्रहित में यह आपका यूट्यूब चैनल है। आप सभी भाई बहन, सभी मेरे प्यारे मित्र का चैनल है, आपका अवर फैमिली है। चलिए शुरुआत करते हैं देर न करते हुए और जानते हैं 25 में से आप लोगों का स्कोर कितना है, आप लोगों का फीडबैक कितना है, आप लोगों को कितनी तैयारी है। आइए जान लेते हैं। पहला प्रश्न स्क्रीन पर है, हिंदी भाषा का जन्म किससे हुआ है? अपभ्रंश से, लौकिक संस्कृत से, पाली प्राकृत से या वैदिक संस्कृत से? आप सभी जानते होंगे शायद हिंदी भाषा का जन्म जो है किससे हुआ है? अपभ्रंश से हुआ है। किससे हुआ है? हिंदी की उत्पत्ति अपभ्रंश भाषाओं से है और अपभ्रंश भाषाओं की उत्पत्ति प्राकृत से है। प्राकृत अपने पहले की पुरानी बोलचाल की संस्कृत से निकली है और परिमार्जित संस्कृत भी, जिसे हम आजकल केवल संस्कृत कहते हैं, किसी पुरानी बोलचाल की संस्कृत से ये भी निकली है। दूसरा सेकंड प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द जो है सर्वनाम से बना हुआ विशेषण है? मैं, वह, कोई, तेरा। सभी कमेंट कीजिएगा। तो इनमें से ऐसा शब्द जो आपके सर्वनाम से बना हुआ विशेषण कहलाया जाएगा वह कहलाएगा तेरा। ये क्या होगा? तेरा क्या होगा? ये सर्वनाम से बना हुआ विशेषण कहला जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि प्रश्न पूछा जा रहा है कि हिंदी खड़ी बोली किस जिला में बोली जाती है? रामपुर में, मेरठ में, देहरादून में, उपरोक्त सभी में। तो आप सभी लोग परिचित होंगे कि हिंदी खड़ी बोली जो है आपके रामपुर, मेरठ, देहरादून इन सभी जिलों में बोली जाती है, अर्थात इनमें सभी हो जाएगा। और भी कुछ ज़िले हैं जैसे आपका मेरठ, बिजनौर, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, देहरादून के मैदानी भाग हो गया, अम्बाला हो गया, कलसिया और पटियाला के पूर्वी भाग हो गए और रामपुर और मुरादाबाद, इन सभी ज़िलों में जो है आपका क्या बोला जाता है? हिंदी खड़ी बोली बोली जाती है। फोर्थ प्रश्न है, हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? सौराष्ट्री, ब्राह्मी, गुरुमुखी, देवनागरी। ये शायद हमने पिछले पार्ट में एक मॉक क्वेश्चन के रूप में भी पार्ट में दिया था, आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में बताया था, लेकिन उसमें देवनागरी हमने ऑप्शन नहीं रखा, तो उसमें ऑप्शन हमने क्या रख दिया था, आपके कम्युनिटी पोस्ट पर क्वेश्चन कल किए थे, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? देवनागरी लिपि पर जो है लिखी जाती है।
पांचवा प्रश्न है, इनमें से कौन सी शब्द जो है कालवाचक अव्यय है? अब से ऐसी बात नहीं होगी, वहाँ कहाँ जाएगा, सोहन उधर गया, वह पेड़ के नीचे है। देखिए कालवाचक अव्यय बताना है, तो अब से ऐसी बात नहीं होगी, अब से मतलब अब से, आज से, अभी से, अब ऐसी बात नहीं होगी, तो ये कालवाचक अव्यय हो जाएगा। देखिए कालवाचक क्रिया विशेषण की बात करें, जो अविकारी शब्द किसी क्रिया के होने का समय बताते हैं उन्हें कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे परसों, पहले, पीछे, कभी, अब तक, अभी अभी या बार बार, ये क्या कहलाते हैं? कालवाचक क्रिया विशेषण की पहचान है। अगला, भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? राजभाषा में, राष्ट्रभाषा में, विभाषा में या तकनीकी भाषा में? तो भारतवर्ष में हिंदी में अगर पूछा जाए आपको किस वर्ग में रखेंगे, तो आप राजकीय भाषा में रखेंगे, राजभाषा में रखेंगे, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा शब्द परिमाण बोधक विशेषण कहलाता है? शेर भर दूध, चार गज, सब धन, इनमें से कोई नहीं। देखिए जैसा आपके एग्जाम्पल में होता है, दो किलो चीनी ले लो, दो किलो नमक ले लो, ठीक है, दो किलो गुड़ ले लो, ये क्या होते हैं हमारे? ये हमारे परिमाण बोधक विशेषण होते हैं। जैसे शेर भर दूध, ठीक है, तो शेर एक नाप हो जाता है, शेर भर दूध मतलब ये क्या हो जाएगा? परिमाण बोधक विशेषण हो जाएगा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। आठवां प्रश्न दिया गया कि हिंदी में कितने वर्ण होते हैं? बहुत ही काफ़ी इजीली प्रश्न है, सभी लोग जानते होंगे। 52 की बात करेंगे, हिंदी में 52 वर्ण होते हैं, डिटेल से जानेंगे क्योंकि यहाँ से प्रश्न कई बार पूछे जाते हैं, रिपीट होते हैं। वर्गों के व्यवस्थित करने के समूह को क्या कहा जाता है? वर्णमाला कहा जाता है। और हिंदी में उच्चारण के आधार पर बावन वर्ण होते हैं, इनमें ग्यारह स्वर और इकतालीस व्यंजन होते हैं। लेखन के आधार पर छप्पन वर्ण होते हैं, इनमें ग्यारह स्वर इकतालीस व्यंजन होते हैं, साथ ही साथ चार संयुक्त व्यंजन हो जाते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान देना है। तो उच्चारण के आधार पर बावन और लेखन के आधार पर छप्पन हो जाते हैं, चार संयुक्त व्यंजनों की वृद्धि हो जाती है लेखन के आधार पर अगर बात करें। अगला प्रश्न, इनमें से अल्प प्राण वर्ण कौन से कहलाते हैं? तो सभी लोग जानते हैं कागा, ये क्या कहलाएंगे? हमारे अल्प प्राण वर्ण कहला जाएंगे। ये अल्प प्राण वर्ण होते क्या हैं, इनको भी जान लेते हैं थोड़ा। देखिए सरल शब्दों में समझें कि जिन शब्दों के उच्चारण में श्वास वायु कम मात्रा में बाहर निकलती है उन्हें अल्प प्राण कहते हैं। किसमें? जैसे का हो गया, गा हो गया, इसमें श्वास में क्या है, वायु जैसे बाहर कम निकलती है, जैसे पा फा बा, इनमें वायु निकलती है ना, लेकिन आप देखेंगे पा, ठीक है, जैसे का गा अंगा जा अइया टा ढा ड़ा ता धा ना पा बा मा, ये ऐसे वर्ण हैं जिनमें आपका क्या है, उच्चारण में श्वास वायु कम मात्रा में बाहर निकलती, इनको अल्प प्राण कहते हैं। तो अल्प प्राण की संख्या कितनी हो गई? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, ये भी आपको नोट कर लेना है।
अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? हिंदी है, संस्कृत है, तमिल है, उर्दू है। ठीक है, हिंदुस्तान हमारा है, ठीक है, तो हिंदी से हिंदुस्तान हमारा बना हुआ है, तो हम बात करेंगे हिंदी की। ठीक है, तो यहाँ पर बात करें भारत में सर्वाधिक बोले जाने वाली जो भाषा है वह हिंदी भाषा कहलाती है। अगला प्रश्न है, इनमें से कंठ ध्वनियाँ कौन सी होती है? कंठ ध्वनियाँ जो कंठ का उच्चारण स्थान पर या जब उच्चारण करते हैं तो कंठ पर कहीं ना कहीं उसका प्रभाव होता है। ठीक है, कंठ का वहाँ पे कहीं ना कहीं कार्य होता है। जैसे का खा, का खा गा घा, ये बोलते हैं, क्या होते हैं? ये कंठ ध्वनियाँ कहलाती है, ये कंठ के उच्चारण से होती हैं, आप बोलते हैं। ठीक है, कंठ से यहाँ पे आपकी आवाज़ निकलती है। तो पहला ऑप्शन जो का खा, ये हमारे कंठ ध्वनियाँ हो जाएंगी। साथ ही साथ का खा गा घा, ये हमारा जो ग्रुप है, वर्ण है, ठीक है, ये कहलाएंगी कंठ, कंठस्थ ध्वनियाँ, कंठ के उच्चारण की बात करेंगे। अगला निम्नलिखित में से रूढ़ शब्द बताना है। देखिए हमने पहले और सेकंड पार्ट में हमने शब्दों के बारे में बताया था, रूढ़ शब्द, यौगिक और योग रूढ़ शब्द। ठीक है, देखिए रूढ़ शब्दों की बात करें, रूढ़ शब्द वे होते हैं जिनका कोई भी खंड सार्थक नहीं होता और परंपरा से किसी विशिष्ट अर्थ में चले आ रहे हैं। जैसे नाक, जल, आग आदि, इनका अगर तोड़ देंगे तो कोई अर्थ नहीं निकलेगा। ठीक है, उसी प्रकार अगर आप वैभव को तोड़ देंगे, ठीक है, तो इसमें कोई अर्थ नहीं निकलता। तो वैभव हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे रूढ़ शब्द हो जाएगा। अगर आपको डाउट है किसी भी प्रश्न पर, ठीक है, किसी भी, तो आप लोग ज़रूर कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, और जलज की बात करें, जलज आपका योग रूढ़ का यह उदाहरण हो जाता है। क्या होता है, जलज जो है योग रूढ़ का उदाहरण हो जाता है आपका। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न, अगले टॉपिक की बात करेंगे, अगले क्वेश्चंस की बात करेंगे। निम्नलिखित में से कौन स्वर नहीं? तो आप सभी लोग जानते हैं स्वरों की अगर बात करें, आ उ ए ऋषि, अन्य हमारा स्वर में नहीं आता, तो अन्य हमारा किस में आ जाता है, अन्य हमारे व्यंजन में आ जाता है। ठीक है, तो अन्य पर नहीं, अन्य हमारा स्वर नहीं कहलाएगा, ये नोट कर लेना आपको। अगला प्रश्न दिया गया स्क्रीन पर है कि दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द हमें बताना है। जी हाँ, ऐसे शब्द का चयन कीजिए जो शुद्ध वर्तनी वाला हो। ज्योत्सना, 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 ज्योत्सना। देखिए ज्योत्सना एक ये नाम है। अब इस शब्द में बताना शुद्ध वर्तनी ज्योत्सना क्या होता है, तो ज्योत्सना में ये होता है। पहली बात तो आधा ज कर लेना है आपको, क्या करना है, आधा ज के साथ यो इसमें जोड़ देना है, फिर आधा सा, आधा ता, फिर सा, फिर आधा सा कर देना, आधा ना, मतलब ता और सा यहाँ पे आधे आधे होंगे ज्योत्सना की बात करें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है स्वर संधि का उदाहरण होगा? देखिए अधोगति तो अधय धन गति, ये हमारा विसर्ग संधि होगा। उच्चारण, उद्धचारण, उच्चारण और दिग्गज, ये हमारे व्यंजन संधि की बात करेंगे। मनवंतर, मनवंतर ये क्या हो जाएगा, स्वर संधि का उदाहरण हो जाएगा। ठीक है, मनवंतर शब्द में कौन सी होगी आपकी, यण संधि होती है। और यण संधि का आपका आ, क्या हो जाएगा, सभी लोग बताइएगा। यण संधि हम कैसे पहचानते कि ये यण संधि है, सभी लोग बताइएगा।
सभी लोग फटाफट अंदाज में बता दीजिएगा। देखिए, जब छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, ऋषि के आगे कोई भी भिन्न स्वर आता है तो उसे क्रमशः या वा राला में परिवर्तित हो जाता है। इसे हम यण संधि कहते हैं। इसी को मनवंतर की बात करेंगे। निम्नलिखित में से टा वर्ग नहीं है। टा, ठा, डा, ढा, अड़ा, ये टावर्ड कहलाते हैं, मतलब घा हमारा नहीं आता है। टावर में क्या आते हैं? एक टा, ठा, डा, ढा, ये टावर टावर कहलाएगा, लेकिन घा आपका टावर्ग नहीं कहला जाता है। का, खा, गा, घा, ये कावर कहला जाता है, ठीक है। घा हमारा किस वर्ग का कहलाएगा? कावर, का, खा, गा, घा, ठीक है, ये हमारे कावर का वर्ण कहला जाएगा। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित शब्दों में से किसमें स्वर संधि है? अतएव में, रजनीश में, रजनीश में हो जाएगा। रजनीश में हम यहाँ पे स्वर संधि हो जाएगा। रजनीश का संधि विच्छेद क्या होता है? रजनी धन ईश, रजनीश, यहाँ पे दीर्घ स्वर संधि की बात करेंगे। निम्नलिखित में से किस पद में इक प्रत्यय लगने से बने हुए इनमें से कौन सा पद जो है गलत हो जाएगा? इक प्रत्यय लगाना है, सभी ध्यानपूर्वक समझिएगा और फीडबैक कीजिएगा। देखिए, इक प्रत्यय में दैविक, सामाजिक, भौमिक, ये तीनों हमारे एक प्रत्यय लगाने पर सही बनते हैं, लेकिन पक्षिक में कोई ये शब्द आपने नहीं सुना होगा। पक्षिक, पथिक आपने सुना होगा, पथिक आपने सुना होगा, पथधन इक बराबर पथिक, लेकिन पक्षिक आपने नहीं सुना होगा। तो एक प्रत्यय आपका इसमें नहीं लगेगा। डी ऑप्शन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अधय गति, अधय धन गति बराबर अधोगति किस संधि का उदाहरण है? ये प्रश्न कर चुके हैं, इस पर अधोगति लिखा हुआ था, तो यह हमारा क्या है? विसर्ग संधि की बात करेंगे, अधय धन गति। अगला प्रश्न है, भाववाचक संज्ञा का नाम बताइए। तो लड़कापन, लड़काई, लड़कपन या लड़काईपन, इसमें भाववाचक संज्ञा का बताना, सभी लोग बताइए। आपका एक एक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, शर्मान है। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। देखिए लड़कपन, लड़कपन में हमें भाववाचक संज्ञा हो, <coughs> हो जाएगा। कैसे होगा? देखिए भाववाचक संज्ञा की परिभाषा यह है कि किसी भाव, गुण, दशा या अवस्था का बोध कराने वाले संज्ञा शब्दों को भाववाचक संज्ञा कहते हैं। भाववाचक संज्ञा जो है शब्द सदैव एक वचन में ही प्रयुक्त होते हैं, ये भी ध्यान देना है। भाववाचक संज्ञा क्या होते हैं? सदैव जो है एक वचन में ही प्रयुक्त होते हैं। और भाववाचक संज्ञा शब्दों का बहुवचन बनाने पर जातिवाचक संज्ञा बन जाता है। यदि भाववाचक में बहुवचन संज्ञा बना देंगे तो वह क्या, कौन सा बन जाता है? जातिवाचक संज्ञा बन जाता है। अगला प्रश्न है, पांच प्रश्न और करेंगे। टॉप 25 hindi grammar hindi vyakaran की एक क्लास है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्दों का चयन करना है यहाँ पे। अपराध, अध्याय, स्वदेश, स्थापना। जी हाँ, निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्दों का चयन करना है। तो स्थापना जो शब्द हो जाता है यह हमारा स्त्रीलिंग शब्द हो जाता है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, सत सच्चरित्रता किस मूल शब्द से बना हुआ है? तो सर सच्चरित्रता जो है जिस मूल शब्द पे बना हुआ है, सतचरित्र है, चरित्र है, चरित्रता है या सच्चरित्र है। तो सच्चरित्रता की बात करें किस मूल शब्द से बना हुआ है, तो यह चरित्र मूल शब्द से बना हुआ है। चरित्र और यहाँ पे बात करेंगे सच, तो सच्चरित्रता की बात करेंगे। अगला प्रश्न है, चिरायु शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग बताना। जी हाँ, आपका शब्द दिया गया है चिरायु। अब चिरायु में आपका ची उपसर्ग होगा, चिर होगा, यु उपसर्ग होगा या आयु उपसर्ग हो जाएगा। सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो चिरायु शब्द में प्रयुक्त जो हमारा उपसर्ग हो जाता है वह कौन सा हो जाता है? चिर उपसर्ग हो जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा हो जाएगा? बह हो जाएगा, हा हो जाएगा, आ हो जाएगा या आवा होगा। ठीक है, तो बहाव में यहाँ पे प्रत्यय पूछा जा रहा है। प्रत्यय उपसर्ग से आप जानते हैं एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है। बहाव शब्द में जो प्रयुक्त प्रत्यय होता है वह आओ यहाँ पे हो जाएगा। क्या होगा? आओ हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे प्रत्यय हो जाएगा। पच्चीसवां प्रश्न है जो आप लोगों की स्क्रीन पर है। प्रश्न पूछा जा रहा है, धुंधला शब्द में प्रयुक्त आपका प्रत्यय बताना। जी हाँ, शब्द यहाँ पे धुंधला है। धुंधला में प्रत्यय धू होगा, धुंध होगा, ला होगा या इनमें से कोई नहीं। तो आपने ये शब्द सुना होगा कि अर्थ ये निकल रहा है, धुंध या कोहरा आपने सुना होगा। तो धुंध धन, धुंध या कोहरा, तो धुंध धन ला, तो ला हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे प्रत्यय हो जाता है। प्रत्यय क्या होता है? धातु के बाद जो लगता है प्रत्यय होता है, धातु का पहले जो लगता है वह क्या होता है? उपसर्ग होता है। तो उपसर्ग और प्रत्यय को आपने अच्छे तरीके से समझ लिया। इस प्रश्न का अब आपको कमेंट करके बता देना है, फीडबैक करके बताना। वैसे हम इसका आंसर बता चुके हैं आई होप, ठीक है। और 25 में से आप लोगों का स्कोर कितना है, आप लोगों का फीडबैक कितना है, आप लोगों ने कितनी तैयारी की, कितने आपका प्रिपरेशन है, ग्रामर में आपकी कितनी पकड़ है, ये आपको पता चलता है। ये ग्रामर पार्ट को अटेंड करने पर यह प्रैक्टिस सेट पार्ट है, बेहतरीन तैयारी कीजिए। और आप देखिए कमेंटेड जरूर कीजिए। स्कोर आप लोग कमेंट करते हैं तो ये आप में कॉन्फिडेंस आता है कि आज हमने इतना स्कोर किया, फिर और कंसेप्ट पढ़ेंगे और स्कोर करेंगे, ठीक है। तो चलिए जल्दी मिलते हैं आपके अगले पार्ट पर, अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम।